लोकसभा चुनाव 2024 के लिए तैयारियाँ तेज है। देश की सबसे पुरानी पार्टी कांग्रेस को फिर से पटरी पर लाने के लिए कौन से नेता सबसे फिट हैं? पार्टी को रिवाइव करने के लिए सबसे उपयुक्त कौन? इस सवाल पर इंडिया टुडे सीवोटर सर्वे में राहुल गांधी, प्रियंका गांधी, कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और राजस्थान के पूर्व उपमुख्यमंत्री Sachin pilot को सबसे अधिक वोट मिले हैं। पायलट को हाल ही में 20 अगस्त को कांग्रेस कार्य समिति का सदस्य बनाया गया है। उनको लेकर अटकलें भी लगाई जा रही है कि उन्हें बड़ी ज़िम्मेदारी सौंपी जा सकती है। इस सर्वे के आंकड़े बताते हैं कि तकरीबन हर दस में से तीन लोग चाहते हैं कि पूर्व कांग्रेस चीफ राहुल गांधी पार्टी की डूबती नैया को पार लगाने के लिए सबसे उपयुक्त है। कांग्रेस समेत विपक्ष की इंडिया गठबंधन की आगे की रणनीति पर बैठक मुंबई में चल रही है। उससे पहले कांग्रेस की नैया को पार लगाने से जुड़े एक सवाल पर एक सर्वे की रिपोर्ट आई है। डॉट राहुल गांधी या Sachin pilot? राहुल गांधी को कितने लोग कांग्रेस की नैया पार करने के लिए उपयुक्त मानते हैं? India Today mood of the nation survey 15 जुलाई से 14 अगस्त के बीच किया गया है। सर्वे में दावा किया गया है कि राहुल गांधी को जनवरी 2021 में इसी सवाल पर कुल 15 फ़ीसदी वोट शेयर प्राप्त हुआ था, जबकि अगस्त 2023 में यह दोगुना से भी ज़्यादा है। सर्वे में 32 फ़ीसदी लोगों का मानना है कि राहुल गांधी कांग्रेस को फिर से जीवित करने के लिए सबसे उपयुक्त है। इस साल जनवरी में हुए सर्वे में राहुल को 26 फ़ीसदी वोट मिले थे। डॉट वहीं सबसे कम करीब तीन प्रतिशत लोगों को ही कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे में पार्टी को रिवाइव करने की क्षमता दिखती है, जबकि इससे तीन गुना अधिक कुल नौ फ़ीसदी लोग कांग्रेस महासचिव और राहुल गांधी की बहन प्रियंका को देश की सबसे पुरानी पार्टी की नैया को पार लगाने के लिए उपयुक्त मानते हैं। प्रियंका को जनवरी 2023 के मुताबिक इस सर्वे में एक फ़ीसदी अधिक लोगों का साथ मिला है। डॉट यूपीए एक और दो में कांग्रेस की ओर से प्रधानमंत्री रहे मनमोहन सिंह को लोगों ने प्रियंका गांधी से ज़्यादा पसंद किया है। सर्वे के मुताबिक 12 प्रतिशत लोगों ने पूर्व पीएम को इस काम के लिए चुना है। हालाँकि उनको लेकर लोगों के नजरिया में गिरावट देखी गई। सिंह को अगस्त 2022 में हुए सर्वे में इसी सवाल पर 16 फ़ीसदी लोगों का साथ मिला था, जबकि जनवरी 2023 में ये कम होकर 13 प्रतिशत हो गया। सर्वे में राजस्थान कांग्रेस के पूर्व प्रमुख Sachin pilot को लोगों ने दूसरा पसंद बताया है।
बारह प्रतिशत लोगों का मानना है कि राहुल गांधी के बाद पायलट कांग्रेस पार्टी की नैया को पार लगाने के लिए सबसे उपयुक्त है। इस सर्वे में पूर्व पीएम मनमोहन सिंह और पायलट को बराबर वोट मिले हैं। हालाँकि इस साल जनवरी के सर्वे में पायलट को 17 फीसदी वोट मिले थे।